BJP के महासंपर्क अभियान के दौरान तमाम सारे कार्यक्रम होने हैं, टिफिन बैठकें हो रही हैं, प्रबुद्ध सम्मेलन, व्यापारी वर्ग सम्मेलन, इसके अलावा जनसभाएं होनी है। यानी BJP इस पूरे जून की तपती गर्मी में तमाम कार्यक्रमों के जरिए कहीं ना कहीं विपक्ष को हराने में जुटी। हमारे साथ सरकार में कैबिनेट मंत्री जयवीर सिंह जी, उनसे जानेंगे। सर, इतने सारे कार्यक्रम, टिफिन बैठक, व्यापारी प्रबुद्ध सम्मेलन, मोर्चों के सम्मेलन, इसके जरिए क्या माहौल बना रहे हैं? विपक्ष को अभी से थका रहे हैं क्या?
देखिए, निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी हमेशा इलेक्शन मूड में रहती है, क्योंकि 2024 का चुनाव भी और कोई दूर नहीं है। भारतीय जनता पार्टी का 9 साल का केंद्र की सरकार के रूप में मोदी के नेतृत्व में सरकार बनने के 4 साल पूरे हो गए हैं और 1 जून से हमने जो 9 साल की हमारी 9 साल बेमिसाल तरीके से स्थापित किए हैं, उन योजनाओं को, उन सब कार्यक्रमों को जो देश के लिए, प्रदेश के लिए, लोक कल्याण के लिए हम लोगों ने किए हैं, उन सरकार की, देश की सरकार की, प्रदेश की सरकार के उन सब चीज़ों को, उपलब्धियों को आम जनता से जोड़ने के लिए, उनके संज्ञान में लाने के लिए, जनता के बीच में पहुंचने का काम किया जा रहा है। और ये अभियान 1 जून से 30 जून तक चलने वाला है और इसमें आम हमारा बूथ के कार्यकर्ता से लेकर के, पन्ना प्रमुख से लेकर के राष्ट्रीय स्तर तक के सभी अधिकारी, पदाधिकारी, सभी जनप्रतिनिधि इसमें सरोकार से जुड़ेंगे।
ये जून में तो सर तपती गर्मी होती है, तिरालीस चौवालीस डिग्री टेम्परेचर चला जाता है। इस पूरी गर्मी में आप लोग इतने कार्यक्रम करेंगे, विपक्ष पर आप आरोप लगाते हैं वो एसी में बैठ के राजनीति कर रहे हैं, तो क्या चुनाव से पहले ही उनको कहीं ना कहीं मोरल, मोराल उनका डाउन करने की तैयारी है क्या?
सेना का युद्धाभ्यास कड़ी परिस्थितियों, विषम परिस्थितियों में कराया जाता है, होता रहना चाहिए। कार्यकर्ता थके नहीं, बिना थके, बिना रुके, बिना झुके, लगातार संघर्ष के लिए तैयार रहने के लिए पूरी तरह संकल्पित रहें, अभ्यासरत रहें, ये प्रयास पार्टी का रहता है।
ये akhilesh yadav लखीमपुर में उनका प्रशिक्षण शिविर समाप्त हो रहा है, वहां से आज रथ यात्रा निकालेंगे, धौरहरा तक जाएंगे, लोक लोक कल्याण एक यात्रा कह रहे हैं वो, और रथ यात्रा में जाहिर सी बात है भीड़ होगी। जब अखिलेश की रथ यात्राओं में भीड़ होती है तो BJP के लोगों को टेंशन तो जरूर होती होगी।
रथ यात्रा आपने 22 में भी खूब देखी थी, इसी एक्सप्रेस वे पे, पूर्वांचल पे, रात रात भर, लेकिन परिणाम क्या आया वो आपने देखा। लेकिन सही है, अच्छी बात है कि उनकी अपनी पार्टी है, क्षेत्रीय दल है, उसको मजबूत करें और लोकतंत्र में हरेक को अपनी पार्टी के लिए संघर्ष करने का, नीतियों नीतियों के लड़ने का, जनता में अपनी पैठ बनाने का अधिकार होता है, प्रयास करना चाहिए। लेकिन अभी कोई वैकेंसी नहीं है। आदरणीय मोदी जी और योगी जी के नेतृत्व में नीतियों, रीतियों, कार्यक्रम को लेकर के जन भावनाओं का जो उबाल इस समय दोनों के पक्ष में है, इसलिए इस समय किसी के लिए कोई जगह नहीं है। 24 में प्रचंड बहुमत के साथ भारतीय जनता पार्टी 80 की 80 सीटें उत्तर प्रदेश की जीतने जा रही है।
यानी रथ यात्रा में उनके भीड़ भले जुटेगी लेकिन वोट आप लोग पाएंगे।
100% मिला है और फिर मिलेगा।
एक सवाल यह है कि कहा जा रहा है कि कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी यूपी प्रभारी हैं, वो पद छोड़ सकती हैं, शायद लोकसभा का चुनाव यूपी से लड़ने की तैयारी है प्रियंका गांधी वाड्रा।
अच्छा है, रहना चाहिए। उनके परिवार कि अमेठी से रायबरेली से हमेशा लड़ता रहा है, कोई नई बात नहीं होगी। पहले सोनिया जी, राजीव जी, फिर राहुल जी, प्रियंका जी भी लड़ेंगी, कोई दिक्कत नहीं। उत्तर प्रदेश में आए, स्वागत है।
BJP के लिए चुनौती नहीं होगी यूपी में?
लड़ते रहे हमेशा, क्या चुनौती हुई है? पिछली बार लड़े, अकेले राहुल जी जीते हैं, बाकी अकेले सोनिया जी जीती, राहुल जी यहाँ से चुनाव हारे। हमारी स्मृति ईरानी जी वहाँ से मेंबर ऑफ पार्लियामेंट चुनी गई, आज भारत सरकार में मंत्री हैं। कोई चुनौती नहीं, हमारा एक एक कार्यकर्ता पूरी तरह हर स्थिति से संघर्ष करने के लिए, जनता समर्थन देने के लिए पूरी तरह कटिबद्ध होकर तैयार है।
तो ये आपने सुना क्या कहना है कैबिनेट मंत्री जयवीर सिंह का। साफ तौर पर कह रहे हैं कि BJP हर वक्त चुनाव के लिए तैयार रहती है, कार्यकर्ता उसके तैयार रहते हैं और akhilesh yadav भले ही रथ यात्रा निकाल रहे हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश में 24 में 80 लोकसभा सीटें BJP जीतेगी। कैमरे प्रमोद के साथ अनवर शुक्ला, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।